गाइस आज की वीडियो में मेरे पास है Redmi का स्मार्ट बैंड प्रो, जैसा कि आप देख सकते हो। और गाइस मैंने इसे मी डॉट कॉम से परचेज किया है। और यार मैं आपको बता दूं, ये मुझे three thousand two hundred and forty nine rupees का पड़ा है, क्योंकि मैंने इसे दो दिन पहले Fcode के साथ परचेज करा था। और गाइस ये एक Retail Unit है, कोई रिव्यू यूनिट नहीं है। पर अगर आप अभी इसे परचेज करोगे तो आपको ये थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पड़ेगा। तो आज की वीडियो में आपको इसके unboxing, first impression and quick review भी देने वाला हूँ। और आपको ये भी बताऊंगा कि आपको ये थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस में परचेज करने चाहिए या फिर नहीं। तो आप देख सकते हो बॉक्स के यहाँ पे लेफ्ट साइड पे लिखा हुआ है three point seven three centimetre full AMOLED display. उसके बाद आपको देखने को मिलता है ब्लड ऑक्सीजन लेवल मॉनिटरिंग, मतलब S P O two monitoring इसमें देखने को मिल जाती है। उसके बाद आपको हंड्रेड प्लस एक्सरसाइज मोड देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद टू वीक की लॉन्ग बैटरी लाइफ इन्होंने यहाँ पे मेंशन करी है। और बॉक्स के बैक पे जो इसकी प्राइसिंग लिखी हुई है वो है five thousand nine hundred ninety nine rupees. पर यार ये आपको थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस में पड़ जाएंगे और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ में यहाँ पे five A T M water resistant, magnetic charging, sleep tracking, always on, यहाँ पे हार्ट रेट मॉनिटरिंग आपको देखने को मिल जाती है। तो चलिए बिना किसी देरी के अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। पर उससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। आपके लिए मैं काफी महंगे महंगे सामान को परचेस करता हूँ, तो आपका एक लाइक यार काफी मोटिवेट करता है। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। बॉक्स को आपको कुछ इस टाइप से ओपन कर लेना है। नीचे आपको सील देखने को मिल जाएगी, जिसे कि मैंने पहले से ही ओपन कर लिया है। तो आपको नीचे से इसे ओपन कर लेना, उसको आपको यहाँ से इसे खींचना है। जैसे आप इसे खींचोगे तो आपको सबसे पहले ये मिलेगा। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले बॉक्स कंटेंट के रूप में आपको सबसे ऊपर देखने को मिलेगा यहाँ पे Redmi का स्मार्ट बैंड प्रो, जिसे कि यार मैं यूज कर रहा हूँ और मैंने इसे अनबॉक्सिंग करने के लिए वापस से पैक कर लिया था। तो गाइस इसे रखते हैं साइड में। उसके बाद आपको देखने को क्या मिलता है, तो आपको एक यहाँ पे चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है, जो कि इस टाइप की कुछ चार्जिंग केबल है और इसमें आपको pogo pin magnetic charging cable देखने को मिल जाती है। तो देख सकते हो कुछ इस टाइप की आपको इसमें चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है। और गाइस आप अपने बैंड में इसे इजीली कनेक्ट कर सकते हो। आपको यहाँ पे एक चार्जिंग का यहाँ पे पोर्ट मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप इजीली अपने चार्जर को कनेक्ट कर सकते हो और किसी भी यूएसबी अडेप्टर के थ्रू अपने इसको चार्ज कर सकते हो रेडमी बैंड को। तो इसे रखते हैं साइड में। उसके बाद आपको इसके अंदर क्या देखने को मिलता है, ये काफी बड़ा डब्बा है। तो इसके अंदर आपको एक छोटा सा वो देखने को मिलता है कि यूजर मैनुअल। देख सकते हो कितना छोटा सा यूजर मैनुअल है और ये पूरा का पूरा ब्लैंक है, तो इसे भी साइड में रख देते हैं। तो देख सकते हो ये आपको कुछ इसका यूजर मैनुअल देखने को मिलता है इस डब्बे के अंदर। तो आपको बॉक्स कंटेंट के रूप में सिर्फ ये दोनों चीज देखने को मिलती है और इसके अलावा और कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। गाइस बात करें इसके डिस्प्ले की, तो इसमें आपको एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो। और गाइस बात करें इसके व्यूइंग एंगल्स की, तो इसके व्यूइंग एंगल्स आपको काफी अच्छे देखने में मिलते हैं। साथ में इसकी जो ब्राइटनेस है वो भी काफी अच्छी है। आप चाहे तो इसे सन में ईजिली यूज कर सकते हो। और गाइस ब्राइटनेस के अंदर इसमें आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है ऑटो एडजस्ट का। अगर आप इसे ऑन कर दोगे तो यार आपका जो ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा, जैसा आपका एनवायरनमेंट होगा उस हिसाब से आपका ब्राइटनेस जो है कम ज्यादा ऑटोमेटिकली होता रहेगा। साथ में इसकी ब्राइटनेस आपको फाइव लेवल तक देखने को मिल जाती है, जो कि काफी ज्यादा हाई है। अगर आप इसे सन में यूज करोगे तो आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगी। तो ओवरऑल इसका जो डिस्प्ले है और इस प्राइस पॉइंट में काफी बेस्ट आपको देखने में मिल जाता है। जब आप स्मार्ट बैंड को अपने रिस्ट पे वेयर कर लोगे तो आपको कुछ इस टाइप का इसका लुक देखने को मिलेगा। और गाइस इसका रिस्ट पे लुक काफी अच्छा निकल के आता है और ये काफी कंफर्टेबल भी है, क्योंकि काफी ज्यादा लाइट वेट स्मार्ट बैंड आपको देखने में मिलते हैं। सबसे पहले बताऊं इनके फीचर्स के बारे में, इनके आपको काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहला फीचर ये है, अगर आप इस पर टैप करके रखोगे तो यहाँ से आप अपनी ये वॉच फेसेस है उसे आप चेंज कर सकते हो। तो इसमें आपको चार वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं इनबिल्ट, पर अगर आप अपने ऐप के थ्रू और भी वॉच फेसेस को लगा सकते हो वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। तो इसमें ये वाला वॉच फेस मुझे काफ़ी बढ़िया देखने में लगता है जो कि इन्होंने बाय डिफॉल्ट प्रोवाइड करा है। उसके बाद अगर आप ऊपर स्वाइप करोगे तो आपको काफ़ी सारे मोड्स देखने को मिलेंगे, वर्कआउट मोड, एक्टिविटी मोड, यहाँ पे स्टैट्स, उसके बाद हार्ट रेट, उसके बाद S P O two, sleep tracking, stress monitoring, breathing, cycles, weather, यहाँ पे music, camera, alarm, stop watch, timer, notification, find my phone, flash light setting. तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि यार काफ़ी अच्छी बात है। और गाइस उसके बाद अगर आप वर्कआउट पे क्लिक करोगे तो आपको इसमें काफ़ी सारे वर्कआउट देखने को मिलते हैं, जैसे कि इन्होंने बताया है आपको हंड्रेड प्लस वर्कआउट देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको रनिंग, पूल, स्विमिंग, आपको यहाँ पे वॉकिंग, इलेक्ट्रिकल, काफ़ी सारे वर्कआउट देखने को मिल जाते हैं। आप अगर कोई भी स्पोर्ट प्ले करते हो आपके लिए सारे के लिए वर्कआउट है। अगर इसमें नहीं मिलता है तो आप ऐड पे जाके वाटर स्पोर्ट, यहाँ पे ट्रेनिंग, डांस, यहाँ पे कॉम्बैट, बॉल स्पोर्ट, आप काफ़ी सारे स्पोर्ट्स यहाँ से ऐड कर सकते हो। इसमें काफ़ी सारे स्पोर्ट्स है, आपको वर्कआउट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके आपको एक्टिविटी का रिजल्ट, उसके बाद आपको यहाँ पे स्टैट्स देखने को मिल जाता है कि आपने पूरे दिन में कितनी कैलोरीज बर्न करे, कितने स्टेप चले, कितने देर तक स्टैंड रहे, आपको सारी चीज़ें बताया था। उसके बाद यहाँ पे हार्ट रेट देखने को मिलता है, तो हार्ट रेट आप यहाँ से ईजिली स्कैन कर देख कर सकते हो। काफ़ी जल्दी इसमें हार्ट रेट स्कैन हो जाता है, आपको हार्ट रेट स्कैन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बस आपको थोड़ी देर स्टिल रहना है और एक काफ़ी जल्दी हार्ट रेट स्कैन कर देगा। तो देख सकते हो लाइव में आपके सामने हार्ट रेट को स्कैन कर रहा हूँ, देखते हैं कितना टाइम लगाता है हार्ट रेट को स्कैन करने में और कितना एक्यूरेट इसका रिजल्ट आता है। तो आपको बताऊं मैं इसमें पहले भी हार्ट रेट को स्कैन कर चुका हूँ, इसके रिजल्ट की एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया आती है हार्ट रेट की। पर गाइस आपको बताऊं एस पी ओ टू पे आप इतना निर्भर मत रहना है। देख सकते हो सेवेंटी फाइव इसका हार्ट रेट का रिजल्ट आया है जो कि यार काफ़ी एक्यूरेटली प्रोवाइड करा देता है। पर इसमें आपको एक एस पी ओ टू का ऑप्शन देखने को मिलता है। पर मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो इसको मेजर पे लगाए थे, देखते हैं कितना टाइम लगता है, क्योंकि एस पी ओ टू को मेजर करने में हमेशा थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। तो वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो एस पी ओ टू का रिजल्ट आ चुका है, पर मैं आपको बताऊंगा 94% यहाँ पे मेरा ऑक्सीजन लेवल आया है। पर गाइस मेरे हिसाब से थोड़ा गलत है क्योंकि 96 97 तो मिनिमम आना ही चाहिए, तो 94 आया। उसलिए मैंने आपको बताया कि एस पी ओ टू पर निर्भर मत रहना, क्योंकि एस पी ओ टू यार कभी भी वॉचेस का एक्यूरेट नहीं होता, चाहे वो कोई भी वॉचेस हो, तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आपको कोई भी वॉच प्रोवाइड नहीं कर सकती। तो अगर आप कोई पेशेंट हो तो आप एस पी ओ टू हमेशा मेडिकल इक्विपमेंट से ही चेक करना। और आपको स्लीप ट्रैकिंग, स्ट्रेस, उसके बाद ब्रीथिंग, आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। आप यहाँ पे लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको फ्लैश लाइट देखने को मिलता है, यहाँ पे अलार्म, यहाँ पे डी एन डी मोड, उसके बाद आपको रेस टू वेक का ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलता है वेक फॉर फाइव मिनट, तो वेक फॉर फाइव मिनट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। फिर आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसमें कि आप बैंड डिस्प्ले, जो कि मैंने भी आपको दिखाया था, यहाँ पे चार डिस्प्ले आपको मिलती है, तो इन्हें आप सेलेक्ट कर सकते हो अलग अलग। उसके बाद आपको ब्राइटनेस लेवल देखने को मिलता है जो कि मैंने आपको दिखाई दिया, इसमें आपको पांच लेवल तक ब्राइटनेस देखने को मिलती है और ब्राइटनेस में आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगी। फिर डी एन डी का मोड देखने को मिलता है जिसको आप शेड्यूल और ऑन ऑफ कर सकते हो। उसके बाद वर्कआउट मोड देखने को मिलते हैं जो कि इसमें एक अच्छा फीचर ये है, आपके वर्कआउट को ऑटो डिटेक्ट कर सकता है। अगर आप रनिंग कर रहे हो, वॉकिंग कर रहे हो, तो रनिंग और वॉकिंग को ये ऑटो डिटेक्ट कर सकते हैं। ये दो अगर आप चीज़ें कर रहे हो तो इसमें ऑटो डिटेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको अनेबल करने की वर्कआउट मोड से कोई भी जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली डिवाइड कर लेगा। उसके बाद आपको पिन का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आप इसमें पिन भी सेट कर सकते हो अपने वॉच में, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। फिर ब्लूटूथ का ऑप्शन देखने को मिलता है, फिर आपको डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप अपना ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो और उसे शेड्यूल भी कर सकते हो और ऑफ भी कर सकते हो।
उसके आपको ऑटो लॉक का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ से आप अपना टाइमर सेट कर सकते हो कितने देर में आपकी स्क्रीन लॉक होनी चाहिए। फिर कवर ऑन स्लीप का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पे वाइब्रेशन, आपको स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन चाहिए, डिफॉल्ट चाहिए, आप हर चीज़ सेट कर सकते हो। तो आपका जो वो है उससे बैटरी पे भी थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ सकता है। उसके बाद आपको सिस्टम सिस्टम में आप रिबूट और रीसेट कर सकते हो। फिर अबाउट बैंड भी देखने को मिल जाता है। उसके बाद आप इस साइड स्वाइप करोगे तो आपको स्टेट्स दिखाएगा, यहाँ पे वर्कआउट दिखाएगा, फिर यहाँ पे वेदर दिखाएगा, फिर यहाँ पे SpO2, फिर यहाँ पे हार्ट रेट दिखाएगा, फिर हो गया। अगर ऊपर से नीचे करोगे आपको नोटिफिकेशन दिखाएगा। तो यार मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी बैंड के बारे में। अब मैं आपको इसके ऐप के बारे में बताता हूँ, इसकी ऐप कैसे काम करती है। बैंड को अपने फ़ोन के साथ पेयर करने के लिए सिंपली आपको Xiaomi Wear app download कर लेना है, जो कि ये वाला ऐप है, ये आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको बैंड को अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको यार काफ़ी अच्छा है कि यहाँ पे यूआई देखने को मिलता है। मुझे काफ़ी अच्छा Xiaomi का यूआई लगता है और one of the best UI मुझे Xiaomi का ही लगता है। देख सकते हो यहाँ पे आपको स्टेप शो करेगा, स्टेप्स के नीचे आपको यहाँ पे काफ़ी सारी डिटेल्स इन डेप्थ आपको स्टेप्स के मिल जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कैलोरीज शो करेगा, कितने आपकी कैलोरीज बर्न हुई, और ये भी इन डेप्थ यहाँ पे शो करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फिर यहाँ पे वर्कआउट हिस्ट्री देखने को मिलती है, फिर स्लीप ट्रैकिंग देखने को मिलती है, जो कि मैंने कल रात में करी थी सेवन आवर्स और ट्वेंटी एट मिनट। और इसके स्लीप ट्रैकिंग मुझे काफ़ी एक्यूरेट लगी, मैं फोर मिनट्स के लिए अवेक हुआ था तो वो भी इसने बता दिया। लाइट स्लीप, डीप स्लीप सब कुछ ये बता देता है और इसकी एक्यूरेसी मुझे काफ़ी अच्छी यहाँ पे देखने में लगी है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको स्टैट्स दिखा रहा है, कितने आपने कैलोरीज बर्न करे, कितने स्टेप्स करे, जो कि आपको वॉच में भी शो कर देता है। स्ट्रेस यहाँ पे स्टैंडिंग फोर टाइम, उसके बाद ब्लड ऑक्सीजन सब कुछ यहाँ पे शो कर देता है। फिर वर्कआउट्स में आप जाओगे तो यहाँ पे गाइस इसके पास आपको बता दो आपका जो बैंड है इसके अंदर आपको इनबिल्ट जीपीएस नहीं मिलता है, तो अगर आप रनिंग या वॉकिंग कर रहे हो तो आपके फोन का जीपीएस ही यूज करेगा। उसके बाद आप देख सकते हो प्रोफाइल पे अगर आप जाओगे तो बैंड डिस्प्ले आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से आप अपने फोन के बैंड डिस्प्ले चूज कर सकते हो, ये आपके फोन में है। फिर ऑनलाइन आप यहाँ से काफी सारे बैंड के डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, तो आप ऑनलाइन भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, तो आपको काफी सारे बैंड्स के डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो मैं एक सेकंड जल्दी से आपको एक डिस्प्ले लगा के दिखाता हूँ, जैसे मुझे ये वाली पसंद आती है तो वैसे इस वाले को सिंपली मैं यहाँ से अप्लाई कर लूंगा। तो सिंपली ये मेरी जो स्मार्ट वॉच है, मतलब स्मार्ट बैंड है, उसके अंदर अप्लाई होना स्टार्ट हो चुकी है। अभी थोड़ी देर में अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे ही अब कंप्लीट होता है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो ये अप्लाइड सक्सेसफुली यहाँ पे आ चुका है और मेरे बैंड के अंदर गाइस ये वाला जो वॉच फेस है वो अप्लाई हो चुका है और ये देखने में काफी बढ़िया लग रहा है। देख सकते हो इसका स्क्रीन के वजह से देखने में काफी बढ़िया लगता है। तो आप ऐसे वॉच फेस काफी सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आपको नॉर्मली अप्लाई कर सकते हो। इसमें अनलिमिटेड ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप नोटिफिकेशन देखने को मिल जाती है, तो जो भी आपके नोटिफिकेशन आपको अपने स्मार्ट बैंड में चाहिए तो वो ऐप आप यहाँ से अनेबल कर सकते हो। जैसे मैसेजिंग ऐप या कोई भी ऐप के आपको नोटिफिकेशन आपके स्मार्ट बैंड में चाहिए तो यहाँ पे सारे के सारे ऐप सपोर्टेड है। व्हाट्सएप, ट्विटर, यूट्यूब, आपको सारे ऐप के नोटिफिकेशन आपके स्मार्ट बैंड में देखने को मिल जाएंगे। बस आपको सिंपली यहाँ से उन ऐप को अनेबल कर देना है। उसके बाद आपको इनकमिंग कॉल्स के भी यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ से आपको इनकमिंग कॉल्स और शो कॉन्टैक्ट इन्फो को अगर आप ऑन कर दोगे तो आपको जो भी इनकमिंग कॉल आ रही होगी उसके क्या नंबर्स है या फिर क्या नेम है उस कॉलर का, तो वो भी आपको अपने बैंड पे शो होगा। अब वहां से चाहो तो इसे कट कर सकते हो अपने फोन को, और साथ में अगर आप चाहो तो उस फोन को रिप्लाई विथ मैसेज भी कर सकते हो, पर फोन को पिकअप नहीं कर सकते हो, ये याद रखना।
और उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैकग्राउंड एक्टिविटी परमिशन, फिर हार्ट रेट देखने को मिलता है। तो आप यहाँ से हार्ट रेट आप कंटिन्यूअस रख सकते हो या फिर थर्टी मिनट्स का इंटरवल रख सकते हो या फिर वन मिनट का भी इंटरवल रख सकते हो। तो कंटिन्यूअस हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिलती है आपको। उसके बाद यहाँ पे आप रेजिंग हार्ट रेट का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो और एक्टिव हार्ट रेट भी रख सकते हो। तो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाती है। फिर स्लीप में आप चाहो तो एडवांस मॉनिटरिंग को भी ऑन कर सकते हो, जिससे आपकी जो वो देखो turning on this feature will affect the battery. तो गाइस इससे आपकी बैटरी थोड़ी जल्दी कंज्यूम होगी, पर इससे आपकी स्लीप और अच्छे से मॉनिटरिंग होगी। फिर ब्लड ऑक्सीजन में आप यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सेट कर सकते हो, कब कब आपको ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर करना है, ड्यूरिंग स्लीप करना है। और यहाँ पे आप फ्रीक्वेंसी भी सेट कर सकते हो, दस मिनट में करना है, तीस मिनट में करना है, वो आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फिर आपको स्ट्रेस का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऑल डे मॉनिटरिंग करनी है आपको स्ट्रेस की, आप यहाँ से एनेबल कर सकते हो। फिर आइडल अलर्ट, फिर अलार्म देखने को मिल जाता है। आपको अलार्म यहीं से सेट करना है, क्योंकि आपको जो यहाँ पे बैंड है वहाँ से आप अलार्म नहीं सेट कर सकते हो, आपको अपने फ़ोन से ही अलार्म सेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको वेदर देखने को मिल जाता है, कैमरा, वर्कआउट्स, तो आपको यहाँ पे विजिट्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो विजिट्स आपको कौन कौन सी रखनी है, अगर आपको स्लीप, स्ट्रेस और म्यूजिक का भी ऐड करना है तो आप वहाँ से ऐड कर सकते हो। तो यार यहाँ पे देख सकते हो बस सात विजिट आप ऐड कर सकते हो, सात के साथ एडिट है, तो आपको कोई रिमूव करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे स्टैट्स को रिमूव कर देता हूँ, स्टैट्स को मैंने रिमूव कर दिया, उसकी जगह मैं स्लीप ऐड करना है तो वो भी मैं ऐड कर सकता हूँ। सिंपली इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे ऐड हो चुका होगा, देख सकते हो स्लीप यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो आप यहाँ से अपने विजिट्स भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद ऐप लेआउट भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, आपको कैसा ऐप लेआउट चाहिए, आपको ग्रिड चाहिए, लिस्ट चाहिए। ग्रिड का मतलब क्या होता है, अगर आप ग्रिड में यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे तो आप अगर यहाँ से ऊपर करोगे इसे तो आपको ऐप लेआउट कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा, जहाँ पे थोड़ा ऐप आइकन जो है छोटा हो गया है, तो आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा। अगर आप चाहो तो इसे भी सेट कर सकते हो। फिर आपको अनलॉक फोन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फिर रेस टू वेक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसे रेस टू वेक को भी आप यहाँ पे यहाँ पे आप शेड्यूल कर सकते हो या फिर ऑन और ऑफ कर सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो यूजर गाइड और काफी सारी चीजें अनपेयर भी कर सकते हो। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ किन लोगों को ये स्मार्ट बैंड परचेज करना चाहिए थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। तो यार अगर आप किसी आप फिटनेस एक्टिविटी गोल में हो या फिर किसी स्पोर्ट्स में हो या आप वर्कआउट बहुत ज्यादा करते हो और आपका मेन गोल है उन्हें ट्रैक करना, उनका यहाँ पे रिकॉर्ड रखना, तो यार उन लोगों के लिए one of the best smart band है। थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में आप इसे आराम से परचेज कर सकते हो, क्योंकि गाइस में आपको काफी सारे वर्कआउट मोड देखने को मिलते हैं। साथ में यार अगर आप फिटनेस में हो तो काफी अच्छे से आपके सारे वर्कआउट को ट्रैक कर लेगा, आपको डेली रिकॉर्ड भी देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए वन ऑफ the best है। जो भी यार डेली ट्रैकिंग करता है अपने एक्टिविटीज के लिए, उनके लिए यार one of the best watch है इस प्राइस में, मतलब स्मार्ट बैंड है इस प्राइस में। पर अगर आपका मेन काम है, आपको बस फैशन के लिए चाहिए, बस देखने के लिए चाहिए, तो ये मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी। लुक्स के मामले में आपको अच्छी लगेगी, पर इससे अच्छी आपको स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाते हैं, उनमें आपको मेटल फ्रेम्स देखने को मिल जाते हैं। इस प्राइस पॉइंट में काफी सारे वॉच में आजकल मेटल फ्रेम्स आ गए हैं। तो लुक्स के मामले में मुझे स्मार्ट वॉच से ज्यादा बेटर लगे। पर हाँ, अगर आपका काम है मेन एक्टिविटी को ट्रैक करना, अपने जो वर्कआउट्स है उन्हें ट्रैक करना, तो इनके लिए यार थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में सबसे बेस्ट वॉच आपको ये देखने में मिल सकती है, क्योंकि इसमें मी बैंड से आपको डिस्प्ले, मी बैंड में डिस्प्ले थोड़ा पतला साइज में थोड़ा मोटा हो जाता है, जो कि यार देखने में काफी अच्छा लगता है और थोड़ा यूनिक डिजाइन भी इसका मुझे देखने में लगा और काफी लाइट वेट भी है। तो यार स्पोर्ट्स पर्सन के लिए ये watch one of the best है, पर अगर आपको सिर्फ लुक्स के लिए चाहिए तो मैं उसे रिकमेंड नहीं करूंगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you guys हमारी वीडियो देखने के लिए।